रैंक किसमें निकालते हैं? लाइन लगती है भाई कोई भी, उसमें रैंक निकालते हैं, ठीक है। तो कोई भी क्लास में इतने स्टूडेंट हैं, इतने ऐसे हैं, तो इस तरीके से रैंक निकलती है। जैसे मान लो कोई लाइन में लगे हुए हैं, तो लाइन की बात होगी तो मान लो ये लेफ्ट साइड है, राइट साइड है, तो आपको क्वेश्चन ऐसे बोलेगा कि लेफ्ट साइड से किसी व्यक्ति की, किसी व्यक्ति की लेफ्ट साइड से 28 नंबर पोजीशन है और उसी व्यक्ति की राइट साइड से 30 नंबर पोजीशन है, ठीक है। तो इस लाइन में टोटल बताओ, टोटल कितने लोग हैं इस लाइन में, कितने लोग बता पाएंगे भाई? कोई बंदा है उसकी लेफ्ट साइड से अगर लाइन में काउंट करें उसको तो वो 28 नंबर पे आ रहा है, अगर राइट साइड से उसको काउंट करें तो वो 13 नंबर पे आ रहा है। तो टोटल कितने लोग होंगे इस लाइन में? 40% होंगे। कुछ लोगों को ये लगता है कि सर इधर से 28 इधर से 13, तो वो सीधा 41 कर, ए, 41 कर देते हैं और ये गलत हो जाता है। ये बिल्कुल क्या होता है, गलत नंबर होता है। ऐसे ही कई बार हमें देता है कि एक क्लास में, क्लास में ranking देता है कि क्लास में ऊपर से, यानी कि अप साइड मान लो और ये डाउन साइड मान लो, ranking निकालते हैं ना, ऊपर से किसी बंदे की जो ranking है वो तो है पच-, 28 और नीचे से कितनी है 13, तो उस क्लास में टोटल स्टूडेंट बताओ। तो जब भी हमें टोटल नंबर ऑफ निकालने होते हैं, टोटल निकालना होता है, टोटल को मैं टी से लिख रहा हूं, तो वो right plus left minus one, हमेशा ये फॉर्मूला लगता है। टोटल ऐसे भी हो सकता है, अगर अप डाउन दे रखा है तो अप प्लस डाउन माइनस वन, यानी कि दोनों साइड को जोड़ के एक माइनस करना है, हमेशा ध्यान रखना है। तो एक फॉर्मूला रूल ये हो गया, रूल नंबर एक मैं इसको बोलूंगा। रूल नंबर क्या होगा, एक होगा। तो इसको राइट प्लस लेफ्ट लिख लो या लेफ्ट प्लस राइट लिख लो, वो तो एक ही बात है। कुछ लोगों को लेफ्ट प्लस राइट कमेंट करें तो ऐसे लिख देंगे, एक ही बात है, जैसे आपको याद हो, right plus left, left plus, दोनों को जोड़ के एक माइनस करना है। तो यहाँ पे अगर हम करते तो राइट से पोजीशन दे रखी है 28 और 13 यानी 41, 41 में से एक माइनस किया, सीधा क्या आ गया 40, और यहाँ पर भी टोटल कितने हो गए 40, तो एक माइनस कर देना है भाई। तो जब भी आपको टोटल पूछा जाए एक माइनस कर देना है। फॉर एग्जाम्पल पहला प्रश्न हम लोग ले रहे हैं, पहला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कक्षा की एक पंक्ति में मोहन का स्थान बाएं से 26वां तथा दाएं से 12वां है, कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? Mohan is twenty six from the left end of a row and twelfth from the right end of the class. How many students are there in the class? तो टोटल स्टूडेंट निकालने हैं। टोटल क्या होता है, लेफ्ट प्लस राइट माइनस वन, यानी दोनों को जोड़ दो और एक माइनस कर दो, तो 26 प्लस 12 माइनस 1 यानी कि 37, ये हो गया कितना, 37 हो गया। तो हमें अब बार बार में हमें लिखना नहीं है, सीधा पता होना चाहिए कि लेफ्ट राइट को जोड़ना है, एक माइनस करना है, उससे क्या निकल के आ जाएगा, टोटल आप लोगों का निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन बोला है, क्वेश्चन हमसे ये बोल रहा है कि in a row of 50 students Manish is 24 from the left end, how many students are in right side of Manish? Manish के राइट साइड में कितने स्टूडेंट हैं, मनीष के राइट साइड में कितने स्टूडेंट हैं। तो अब आपको राइट साइड में तो आपको ये पता होता है कि भाई टोटल होता है left plus right minus one, तो आप वही करो। टोटल कितना है, 50 है, तो ये left plus right minus one होता है, तो लेफ्ट कितना है 24 है और राइट आपको निकालना है माइनस वन, ठीक है। तो ये 23 बनेगा, 23 को इधर आके माइनस कर देंगे तो कितना बनेगा, 27 बनेगा। ये कितना हो गया, 27 हो गया। लेकिन इतना ताम झाम नहीं करना है, फॉर्मूले में वैल्यू रखनी है। टोटल की रख दी, लेफ्ट की रख दी तो राइट से पोजीशन आ गई, सिंपली आ गया सबका, ठीक है। तो इधर देखो 50 था ये, इधर देखो कितना बना, 24 माइनस एक तेईस, तेईस को उधर ले जाके माइनस कर दिया तो आर की वैल्यू क्या आ गई, 27 आ गई, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, आपको हमेशा ये चीज पता होनी चाहिए कि लेफ्ट राइट माइनस वन होता है टोटल। अब देखो ये तो हो गया पेपर पे निकालने का तरीका, अब आप दिमाग से कैसे सोचोगे? आपको एक बात पता होनी चाहिए कि आप हमेशा टोटल करते हो left plus right minus one, तो हमेशा लेफ्ट प्लस राइट क्या होगा, टोटल प्लस वन होगा। इतना सोच सकते हो ना दिमाग के अंदर कि लेफ्ट प्लस राइट क्या होगा, टोटल प्लस वन होता है हमेशा, लेफ्ट प्लस राइट में एक ज्यादा होता है, तो टोटल होता है left plus right minus one, तो लेफ्ट प्लस राइट क्या होता है, एक ज्यादा होगा टोटल से। तो जब भी आपको टोटल दिया हो तो टोटल में दिमाग में एक ज्यादा कर लिया कि भाई लेफ्ट प्लस राइट दोनों का सम क्या होगा, टोटल से एक ज्यादा होगा, तो 51 कर दिया। अब मुझे लेफ्ट दिया गया राइट निकाला तो 51 में से 24 दिमाग में माइनस कर दिया तो सीधा कितना आ गया, 27 आ गया। आपको अपने दिमाग को इस हिसाब से ट्रेंड करना है कि वो ये लिखे ही ना, वो ये लिखे ही ना। कैसे सोचना है, आपको पता है टोटल होता है left plus right minus one, इतना ही ध्यान में रखना है। तो आपको पता है लेफ्ट प्लस राइट क्या होगा, टोटल से एक ज्यादा होगा, total left plus right minus से एक कम होता है, और लेफ्ट प्लस राइट से टोटल एक ज्यादा होता है, ठीक है, टोटल में एक ज्यादा होता है लेफ्ट प्लस राइट। तो लेफ्ट प्लस राइट अगर दिमाग में निकालना है तो 50 में एक जोड़ दिया 51, उसमें ये वाला माइनस कर दिया, बस दिमाग के अंदर ही निकालना, ठीक है जी। दिमाग में निकाल पाओगे सारे लोग, अपने माइंड में ही इस तरीके से कैलकुलेट करना है। देखो अब देखो अगर लेफ्ट राइट की जगह ऊपर से नीचे से दे दे कि भाई अप साइड से ये रैंक है नीचे से ये रैंक है, तो भी बहुत सिंपल है, एक मिनट के अंदर निकलना चाहिए। इसने बोला कि Hemang is 16 from the top and 12 from the bottom. तो अब भाई देखो टॉप बॉटम हो या फिर लेफ्ट राइट हो, बात एक ही होती है। वो टॉप बॉटम बोलता है, इधर लेफ्ट राइट होता है। इसने पूछा कक्षा में ऊपर नीचे से दे या चाहे लेफ्ट राइट से दे, तो जो टोटल होता है वो क्या होता है, up plus down minus one या फिर top plus bottom minus one, वो एक ही चीज होती है, left plus right minus one, यानी कि जोड़ के माइनस करना होता है। तो कक्षा में ऊपर से जो पोजीशन है वो बारह है टॉप से, और बॉटम से जो पोजीशन है वो ऊपर से पोजीशन सोलह है और बॉटम से ट्वेल्थ पोजीशन है। टोटल कितने होंगे, सोलह प्लस बारह माइनस वन यानी कि सत्ताईस। क्या आएगा आंसर इसका भी, सत्ताईस आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री आंसर। जो पिछले क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट था मैं आगे समझाऊंगा, वो एक थोड़ा बीच में क्वेश्चन की सीक्वेंस गड़बड़ कर दी इन्होंने। तो सब सब लोग मुझे एक बात बताओ, rule number one, rule number one कितने लोगों को क्लियर हो गया? रूल नंबर वन से क्या क्या निकल सकता है? रूल नंबर वन से टोटल निकल सकता है जब आपको लेफ्ट और राइट गिवन हो। जब आपको टोटल और लेफ्ट गिवन होंगे तो राइट निकल सकता है, जब आपको टोटल और राइट गिवन होंगे तो लेफ्ट निकल सकता है। बताओ भाई ये बात किस किसको क्लियर हो गई? फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये वाला फंडा सबको क्लियर हो गया। सीक्वेंस वाइज आगे बढ़ना होता है। देखेंगे in a row of boys Mohan is twentieth from the left end and twelfth from the right end. Pratap is fifteenth from the right end in that row. How many boys are there between Mohan and Pratap? अब देखो आपको किन्हीं भी दो लोगों के बीच में व्यक्ति पूछे हैं, किन्हीं भी दो लोगों के बीच के अंदर व्यक्ति पूछ रहा है, तो रूल नंबर टू इसी के लिए लागू होगा। क्या होगा भाई रूल नंबर टू? ध्यान से देखेंगे सारे लोग। रूल नंबर टू ये होता है, ठीक है, किसके लिए होता है? नंबर ऑफ पर्सन्स। कहीं नहीं मिलेंगे आपको इस तरीके से रूल लिखे हुए, ये मैंने खुद ने ही इस तरीके से लिख लिख के इसको मतलब लिख के बताने की प्रयास किया। Number of persons between two persons, ठीक है, दो लोगों के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं ये निकालने के लिए रूल नंबर टू आएगा। तो रूल नंबर टू का एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, वो बोलता है P one minus P two minus one. बस इस फॉर्मूले, तीन फॉर्मूले याद करूंगा मैं आप लोगों को। पहला फॉर्मूला टोटल का था, किन्हीं भी दो लोगों के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं, अगर आपको ये संख्या निकालनी है तो P one minus P two minus one, ये आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। पी वन पी टू क्या है? P one and P two. Position of person one, position of person one और ये पोजीशन ऑफ पर्सन टू, ठीक है। P one P to का मतलब है position of person one, position of person two, यानी कि पहले बंदे की पोजीशन दूसरे बंदे की पोजीशन। अब मेन चीज की आती है, ये जो पोजीशंस होती है ना, ये एक ही साइड से होनी चाहिए, same side, from same side, from same side. या तो राइट से दोनों पोजीशन होनी चाहिए या लेफ्ट से दोनों पोजीशन होनी चाहिए। यानी कि या तो आप या तो आप राइट साइड से पोजीशन वन पोजीशन टू निकालेंगे या आप लेफ्ट साइड से पोजीशन वन पोजीशन टू निकालेंगे। एक साइड से होनी चाहिए भाई, एक साइड से ही होनी चाहिए। मतलब आपको पर्सन वन की राइट साइड से कोई पोजीशन दे रखी है कि राइट साइड से इतने नंबर पे है, पर्सन टू की भी राइट साइड से दे रखी है, तब आप P one minus P two minus one कर सकते हो। पर्सन वन की भी लेफ्ट साइड से दे रखी है, पर्सन टू की, तब वो लेफ्ट लेफ्ट माइनस कर सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं किसी की राइट ले ली किसी की लेफ्ट ले ली, ये नहीं करना है। तो रूल क्या है, किन्हीं भी दो व्यक्तियों के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या अगर निकालनी हो तो रूल होता है P one minus P two minus one. लेकिन उसमें एक शर्त है कि ये पी वन पी टू होती है positions, position of person one, position of person second, लेकिन ये पोजीशन दोनों या तो राइट से होनी चाहिए या दोनों ही लेफ्ट से होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक लेफ्ट एक राइट कर लोगे तब गड़बड़ हो जाएगा, दोनों ही या तो राइट दोनों ही या तो लेफ्ट से होनी चाहिए। यहां जैसे ही मैंने क्वेश्चन देखा तो मुझे पता लग जाना चाहिए कि कौन सा नंबर रूल लग रहा है। यहाँ पे रूल नंबर सेकंड लग रहा है, यानी कि P one minus P two minus one मुझे लगाना है। तो मुझे दो जो लोग हैं ना, ये मोहन और प्रताप, इनकी या तो राइट से या लेफ्ट से पोजीशन पता होनी चाहिए। ध्यान से देखिएगा भाई, यहां मुझे दिया गया था in row boys Mohan is twentieth from the left end, फिर मुझे बोला गया and twelfth from the right end, तो राइट एंड से ट्वेल्थ। फिर आगे बोला Pratap is fifteenth from the right end, Pratap है फिफ्टींथ कौन से एंड से, राइट एंड से है। तो अब मुझे देखो क्या चाहिए, P one minus P two minus one चाहिए कि प्रताप और मोहन की किसी भी एक साइड से पोजीशन पता होनी चाहिए मुझे। तो एक साइड से पोजीशन कौन सी साइड की पता है, कमेंट करके बताओ। इसकी तो देखो जो मोहन है ना, तो इसकी तो लेफ्ट भी पता है राइट भी पता है, और इसकी सिर्फ बेचारे की राइट ही पता है एक की। तो बताओ कौन सी साइड ऐसी है जिसकी दोनों बंदों की पोजीशन पता है। राइट साइड की देखो इसकी भी पता है इसकी भी पता है, तो P one minus P two right side से कर देंगे तो ज्यादा क्या है, ये पंद्रह है, पंद्रह माइनस बारह माइनस वन, यानी कि कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो आंसर हो जाएगा दो। कुछ भी झंझट लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये P वन पी टू एक ही साइड से होनी चाहिए। तो मैंने कौन सी साइड की ली है, राइट साइड ली है। राइट साइड से मैंने P1 ले लिया, राइट साइड से P2 ले लिया, क्योंकि मुझे दोनों का राइट साइड था। मोहन का राइट साइड से क्या दे रखा था, ट्वेल्थ पोजीशन, प्रताप का फिफ्टींथ पोजीशन, तो मैंने P1 माइनस P2 कर दिया। P1 P2 में जो ज्यादा हो वो पहले ले लेना भाई, समझ गए। अब कुछ लोग बोलेंगे सर मैं तो लेफ्ट से निकालूंगा, निकाल ले भाई, लेफ्ट से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेफ्ट पोजीशन मुझे पता नहीं है किसकी, प्रताप की नहीं पता तो उसकी निकालनी पड़ेगी, निकालने में टाइम लगेगा, क्या मतलब है उससे, तो जो सीधा सीधा दे रखा है उसी से निकाल दो। बात आ गई होगी समझ में सभी लोगों को। अब आगे आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे भाई। क्वेश्चन बोल रहा है Madhu is eighteenth from the left end, Sandhu is eleventh from the right end of row of forty childrens. यानी कि मुझे क्या क्या दे रखा है, मधु का तो लेफ्ट एंड से दे रखा है और संधू का मुझे राइट एंड से दे रखा है। तो क्या मैं इसमें सीधा फॉर्मूला लगा सकता हूं? नहीं लगा सकता हूं। आगे देखते हैं। फिर बोला how many childrens are there between Madhu and Sandhu. तो क्वेश्चन ने बोला कि मधु और संधू के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं। तो किन्हीं भी दो व्यक्तियों के बीच में बैठे व्यक्तियों की अगर आपको संख्या निकालनी हो तो फॉर्मूला क्या लगेगा, वही rule number two, P one minus P two minus one. लेकिन ये P1 और P2 मुझे एक ही साइड से चाहिए, या तो राइट से या लेफ्ट से चाहिए। लेकिन मुझे तो यहाँ पर मधु का तो लेफ्ट दे रखा है और संधू का राइट दे रखा है, मुझे सेम सेम पता नहीं है, लेकिन मुझे क्या पता है, मुझे ये फोर्टी पता है, टोटल चिल्ड्रंस फोर्टी है। तो अगर मुझे मधु का लेफ्ट पता है तो या तो मैं मधु का राइट निकाल लूं या मैं संधू का लेफ्ट निकाल लूं, किसी का भी एक का निकाल सकते हो। तो लेफ्ट कैसे निकलेगा, टोटल क्या होता है भाई, left plus right minus one. तो किससे करूं भाई, चलो मधु वाले से करते हैं, मधु का राइट निकाल ले, तो मधु अठारह नंबर पे, टोटल है चालीस, तो मधु किधर से, लेफ्ट से अठारह नंबर पे, तो ये अठारह plus one minus one plus R minus one, तो ये क्या हो जाएगा, राइट से क्या पोजीशन आ जाएगी इसकी, सत्रह आगे इधर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, तेईस। ठीक है, तो राइट से पोजीशन क्या आ गई इसकी, तेईस आ गई। लेकिन क्या ये ऐसे फार्मूला लिख के करोगे आप एग्जाम में, क्या ये ऐसे फार्मूला लिख के करोगे आप लोग एग्जाम में, बताओ भाई, नहीं करो, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि आपको लेफ्ट पता है और टोटल पता है, तो राइट निकालना है, तो आप सिंपल है, लेफ्ट प्लस राइट क्या होता है, टोटल में एक ज्यादा, यानी चालीस में एक ज्यादा इकतालीस, इकतालीस को अठारह में से माइनस कर दोगे कितना आएगा, तेईस, बात खत्म।
सीधा निकाल लेंगे, ये लिखेंगे नहीं, लिख रहा हूं मैं आपके नोट्स के लिए ताकि आपको समझ में आ जाए, ये आप एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे। अब मुझे मधु की लेफ्ट से पोजीशन निकल गई, मधु की लेफ्ट से पोजीशन क्या है अब 23 है, मधु की लेफ्ट से पोजीशन क्या है अब 23 है। अब हम बहुत इजीली निकाल लेंगे, देखो P1 माइनस P2, तो मधु की लेफ्ट से पोजीशन क्या है, ए, राइट से, राइट से निकाली हमने, लेफ्ट से दी हुई थी, राइट से हमने निकाल दी, तो मधु की राइट से 23 नंबर पोजीशन है और संधू की कितनी है 11 है, तो P1 minus P2 minus one, ये P1 ये P2 minus one, तो कितना आ जाएगा 11 आ जाएगा। ठीक है, अब कुछ लोग बोलेंगे सर मैं तो ना मधु की राइट नहीं निकालूंगा, मत निकाल। कुछ लोग बोलेंगे मैं तो मधु का राइट नहीं निकाल के मैं तो संधू का लेफ्ट निकालूंगा, निकाल ले संधू का लेफ्ट निकाल ले। कैसे निकलेगा संधू का लेफ्ट? अगर आप वैसे डायरेक्ट निकालना चाहें तो आपको पता है लेफ्ट प्लस राइट टोटल में एक ज्यादा होता है, तो 40 में एक ज्यादा कर दिया तो 41, ये तो लेफ्ट प्लस राइट दोनों का सम हो गया। और राइट से अगर 11 है तो लेफ्ट से कितना हो जाएगा, 41 में से 11 माइनस कर दो 20 हो जाएगा। समझ में आ गई बात? 41 में से क्या माइनस कर दो, 11 माइनस कर दो 30 हो जाएगा, सॉरी कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा, सीधा ही 30 आ जाएगा। लेकिन फिर भी फॉर्मूले से निकालना चाहो तो टोटल यानी 40 क्या होता है लेफ्ट प्लस राइट, तो राइट मुझे दे रखा है तो लेफ्ट निकालना है, लेफ्ट प्लस 11 माइनस 1, तो यहां से अगर मैं लेफ्ट निकालना चाहूं तो कितना आ जाएगा, ये 10 बचेगा 30 आ जाएगा। तो यहां से आपका संधू का जो लेफ्ट निकला ना वो कितना आ गया 30 आ गया। अब मैं लेफ्ट वाले से निकाल सकता हूं कि P1 minus P2 minus one, तो P1 कितना हो गया 30 माइनस P2 यानी कि 18 माइनस 1 यानी कि 11 आया ना वही है 11। या तो आपको लेफ्ट लेफ्ट से पोजीशन बताओ या राइट राइट से बताओ, फिर लगा दो फॉर्मूला, बस बात खत्म। समझ गए बात को, समझ गए ना? अब ये कोशिश किया करो फॉर्मूला लगाना नहीं पड़े, वर्बली ही निकालने का प्रयास करो ज्यादा से ज्यादा चीजें। अरे बात आई समझ में? Rule number second clear. Next question देखें, अब आएगा रूल नंबर 3। ठीक है जी, रूल नंबर 3 में कैसे करेंगे, बहुत बड़ा हो गया तो देखेंगे भाई ध्यान से। रूल नंबर 3 में कैसे करेंगे? रूल नंबर 3 के अंदर क्वेश्चन बोल रहा है, रूल नंबर 3 क्या होगा पहले देखते हैं। Mohan is thirteenth from the left end in a row of childrens, Prabir is twelfth from the right end and eighteenth from the left end. How many childrens are towards the right of Mohan in that row? ठीक है, यानी कि इसने ऐसे नहीं पूछा, इसमें पोजीशन नहीं पूछी गई है, इसमें यह पूछा है कि मोहन के राइट में कितने लोग हैं। तो रूल नंबर 3 होता है किसी भी पर्सन के, ठीक है, किसी भी पर्सन के लेफ्ट या राइट में कितने लोग बैठे हैं, कितने पर्सन्स हैं, पर्सन्स या कितने लोग हैं। यानी कि आपको बोल दिया कि मोहन के, जैसे यहां पे बोला है, कहा गया how many children are towards the right of one in that row, यानी कि मोहन के राइट में कितने लोग बैठे हुए हैं, तो राइट लेफ्ट में, तो इसका सीधा सा फंडा होता है, राइट में पूछा गया हो तो राइट माइनस वन, लेफ्ट में पूछा गया हो तो लेफ्ट माइनस वन। अगर राइट में पूछा गया हो तो राइट माइनस वन, लेफ्ट में पूछा गया हो तो लेफ्ट माइनस वन। रट लो भाई इसको। होता कैसे है जैसे मैं बताता हूँ, जैसे किसी बंदे की राइट से थर्ड पोजीशन है, ये वाली दिशा राइट होती है, तो राइट से एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, ये तीन नंबर पोजीशन है, तो पोजीशन क्या हो गई इस बंदे की, राइट से तीन नंबर हो गई इस बंदे की पोजीशन। लेकिन बताएंगे भाई राइट से कितने हो गए, ये भाई राइट से नहीं, ये लेफ्ट से बताया है मैंने, सॉरी, ये मैंने लेफ्ट ऐसे करके राइट मान लिया मैंने, ये लेफ्ट से, इसकी लेफ्ट से थर्ड पोजीशन हो गई, तो इसके लेफ्ट में कितने लोग बैठे हुए हैं, अगर इसकी लेफ्ट से थर्ड पोजीशन तो इसके लेफ्ट में कितने लोग बैठे हुए हैं, एक दो ही बैठे हुए हैं, तो जो पोजीशन होगी ना उसमें से एक माइनस कर दो, जो पोजीशन होगी उसमें से एक माइनस कर दो। समझ में आ गई बात। जैसे राइट साइड ये होती है, राइट से कोई बंदा एक दो तीन चार नंबर पोजीशन पे बैठा हुआ है, तो इस ये बंदा यहाँ पे, तो राइट साइड ये होती है, राइट से मैंने देखा कितने नंबर बैठा है, चार नंबर बैठा है। अब ये बंदा है, इसके राइट में कितने लोग बैठे, तो राइट इधर ही होगा, तो राइट में खुद को तो छोड़ना पड़ेगा ना, तो एक दो तीन लोग बैठे हुए हैं। तो जिस साइड से पूछता है कितने लोग बैठे हुए हैं, वो पोजीशन निकाल के एक माइनस कर दो, वो पोजीशन निकाल के एक माइनस कर दो। रूल नंबर तीन क्लियर हुआ होगा। इस क्वेश्चन का आंसर देते हैं, how many children are towards the right of Mohan in that row. इसने पूछा है कि मोहन के राइट में कितने लोग हैं, मोहन के राइट में कितने लोग हैं ये पूछा है इसने, ठीक है। तो मोहन के राइट में कितने लोग निकालने के लिए मुझे आर माइनस वन करना है, नहीं मोहन की राइट वाली पोजीशन मुझे पता होनी चाहिए। देखो मोहन की राइट पोजीशन है, Mohan is thirteen from the left hand in a row of the children, तो मोहन की लेफ्ट हैंड से दे रही है, दे ही नहीं रही राइट से। लेकिन Prabir is twelfth from the right hand and eighteenth from the left hand, तो प्रबीर की मुझे दे रखी है राइट से भी लेफ्ट से भी, तो अगर मुझे मोहन की लेफ्ट से पोजीशन दे रखी है तो मुझे तो राइट से चाहिए, तो राइट से निकालने के लिए प्रबीर का यूज करो, तो टोटल निकाल लो। प्रबीर से टोटल कैसे निकालोगे, प्रबीर की राइट हैंड से पोजीशन भी दे रखी है, ठीक है, तो दाईं ओर से बारहवें स्थान पर, और बाईं ओर से अठारहवें स्थान पर प्रबीर है। तो बारह और अठारह नंबर दे रखा है, तो टोटल क्या होगा, बारह प्लस अठारह यानी तीस, उनतीस। टोटल कितना हो गया, उनतीस हो गया। टोटल क्या हो गया, उनतीस हो गया। अब मुझे मोहन की राइट साइड निकालनी है, तो कैसे निकालूंगा मोहन की राइट साइड? मोहन की राइट साइड निकाल लिया, मुझे लेफ्ट पता है, कहाँ है लेफ्ट, थर्टींथ। लेफ्ट क्या है, थर्टींथ है, ठीक है। तो हमेशा क्या होता है, लेफ्ट प्लस राइट टोटल में एक ज्यादा होता है, तो उनतीस प्लस एक क्या है, यानी कि तीस, तीस में तेरह माइनस कर दो, कितना आएगा, सत्रह। तो मोहन की राइट साइड से पोजीशन हो गई सत्रह। वैसे कैसे निकाला, total is equal to left plus right minus one. तो लेफ्ट है आपका कितना, तेरह plus R minus one. Total वहां से निकला, किससे, प्रबीर से, दोनों को लेफ्ट प्लस राइट को जोड़ के माइनस वन कर दिया, एक ही लाइन तो है, तो इसको करेंगे तो बारह इधर आके माइनस करेगा तो राइट क्या हो जाएगा, सत्रह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एम की राइट से पोजीशन क्या आ जाएगी, सत्रह पे आ जाएगी। तो मोहन के राइट में कितने लोग बैठे हैं, सत्रह माइनस एक, सोलह, सोलह लोग बैठे हैं भाई। समझे इस बात को? तो आंसर हो गया इनमें से कोई नहीं, ठीक है, आंसर ये आएगा। तो मुझे बताइए रूल नंबर तीन किस किस को क्लियर हो गया? रूल नंबर तीन किस किस को क्लियर हो गया? तो यहां पर सिर्फ तीन रूल हैं भाई, रिवाइज में कंबाइंड में लिख रहा हूं तीनों रूल को एक बार। Rule number one, left plus right minus one. अब इसमें टॉप बॉटम भी हो सकता है, अप डाउन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो उसको लेफ्ट राइट की तरह मान लेना है। Rule number two, P one minus P two minus one, यानी कि दो लोगों के बीच की, जब बीच में कितने लोग बैठे हैं वो निकालने के लिए। रूल नंबर तीन, किसी के राइट में कितने लोग बैठे हैं तो आर माइनस वन, किसी के लेफ्ट में कितने लोग बैठे हैं तो लेफ्ट माइनस वन। इन तीन रूलों पे पूरा ranking घूमता है। चलो सिंपल है ना। देखो एक रूल और होता है, ध्यान से समझिएगा। एक रूल होता है right right left left rule या right left left right rule, मतलब सेम सेम होते हैं, एक बार अलग अलग होते हैं। जब अलग अलग होते हैं तो प्लस करते हैं, और जब सेम होते हैं तो क्या करते हैं, माइनस करते हैं। ठीक है जी। अब देखना, जैसे ये क्वेश्चन है, इसने बोला है कि in a row of children facing north, Ritesh is twelfth from the left hand. तो रितेश की लेफ्ट से पोजीशन दे रखी है मुझे, क्या दे रखी है भाई, ट्वेल्थ। ठीक है, आपको एग्जाम में ऐसे लिखना नहीं है, मैं बस आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, अगर सीधा समझ में नहीं आ रहा तो। Sudhir who is twenty second from the right hand, Sudhir के बारे में बोल रहा है एक, Sudhir is twenty second from the right hand, तो राइट हैंड से कितना है, ट्वेंटी सेकेंड यानी बाईस नंबर पे। फिर आगे बोल रहा है Sudhir who is twenty second from the right hand, right hand से बाईसवां है, and is fourth to the right of Ritesh, Ritesh के फोर्थ राइट में, रितेश के फोर्थ राइट में, और रितेश की ही वो twelfth from the left hand position बोल रहा है, रितेश की लेफ्ट हैंड से पोजीशन बोल रहा है, और फिर रितेश के फोर्थ राइट में कौन है, fourth to the right of Ritesh में कौन है, सुधीर। तो आप मुझे बताओ, मैंने जैसे बोला रितेश की लेफ्ट से पोजीशन बारह है और इस लेफ्ट से इसके रितेश से फोर्थ राइट कौन से नंबर की पोजीशन होगी मुझे बताओ। रितेश के, रितेश लेफ्ट से बारह है और रितेश के फोर्थ राइट, यही तो मैं बोल रहा था यहां से, हाँ देखो यहां ये लेफ्ट से था और लेफ्ट से पोजीशन थी और उसके राइट में पांचवा नंबर देखना था मुझे, तो कितने नंबर पे आया था वो, जोड़ दिया था बीस नंबर पे आया था। तो इसने ऐसे बोला, इसने ऐसे बोला कि सुधीर जो ट्वेंटी सेकेंड है राइट हैंड से, ठीक है, वो रितेश के फोर्थ राइट हैंड पे है, तो रितेश का लेफ्ट से बारह नंबर है, तो रितेश का फोर्थ राइट होगा कौन सा, तो ये लेफ्ट दे रखा है राइट दे रखा है, तो बारह प्लस चार सोलह। कौन सी साइड से चल रहा है रितेश, लेफ्ट साइड से, तो लेफ्ट से बोलेगा, तो रितेश की लेफ्ट साइड से पोजीशन क्या आ गई, सोलह आ गई। ये वाली जो नई पोजीशन है रितेश के जो फोर्थ राइट है ना, वो लेफ्ट साइड से सोलह नंबर पोजीशन है, लेकिन रितेश थोड़ी लेफ्ट साइड से सोलह नंबर है, रितेश के फोर्थ राइट में बोला किसको गया है, किसको, सुधीर को गया है, तो ये सोलह नंबर जो पोजीशन आ गई ना, ये सुधीर की आ गई, तो सुधीर का लेफ्ट आ गया मेरे पास में कितना, सोलह नंबर आ गया। अब क्या पूछा है, total how many childrens are there in the row, total कितने, लेफ्ट राइट पता लग जाए तो माइनस एक कर दो, तो लेफ्ट प्लस राइट माइनस एक, बाईस प्लस सोलह माइनस एक यानी कि सैंतीस, ये हो गया। दोबारा से बोल रहा हूं मैं, एक छोटी सी बात दोबारा से बोल रहा हूं। क्वेश्चन ऐसे बोला कि ये जो सुधीर है ना, ये रितेश के फोर्थ राइट में, रितेश के फोर्थ राइट में क्या है, कौन है, सुधीर है। तो आप सबसे पहले देखो कि रितेश का फोर्थ राइट क्या है, तो रितेश की लेफ्ट से पोजीशन मुझे दे रखी है कितनी, बारह, तो लेफ्ट राइट जुड़ जाता है तो बारह प्लस चार सोलह। यहां पे कौन है? सुधीर है, लेकिन कौन सी साइड से होगा? जिसका वो देखेंगे ना, जिसकी पोजीशन होगी, तो इसकी पोजीशन किसकी है? रितेश की। किस साइड से? लेफ्ट साइड से, तो ये लेफ्ट साइड से होगा, तो लेफ्ट से सोलह, तो लेफ्ट से सोलह, दोनों को जोड़ दो, एक माइनस कर दो, सैंतीस आ गया आंसर। अब बताओ समझ में आया? समझ में आया? लेफ्ट प्लस राइट है इसलिए जोड़ दिया। अब ये लेफ्ट से ही क्यों निकला? क्योंकि पोजीशन किससे थी? रितेश की जो पोजीशन ली है वो लेफ्ट से बारह लिए, और चार तो उसके लेफ्ट में जा रहे हैं, जिधर से पोजीशन होती है वो वाला होता है। अरे बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई ध्यान से। क्वेश्चन ने बोला चालीस छात्र एक पंक्ति में तथा उनके मुंह उत्तर की ओर है। उत्तर की ओर का मतलब क्या बोल रहा है? आपका राइट राइट, आपका लेफ्ट लेफ्ट। सोमन से बाईं ओर छठवां कैलाश है, यदि सोमन पंक्ति के बाएं सिरे से तीसवें स्थान पर है तो कैलाश का पंक्ति के दाएं सिरे से कौन सा स्थान है? सिर्फ बहुत उलझा उलझू के क्वेश्चन पूछा गया है। In a row of forty student facing north, तो टोटल मुझे दिया गया है फोर्टी, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। फिर बोला Kailash is sixth to the left of Soman, ठीक है, कैलाश की पोजीशन दी गई सोमन से रेस्पेक्ट में, इसका भी कुछ नहीं कर सकता मैं आगे। If Soman is thirty from the left end, Soman है ना वो लेफ्ट एंड से कितनी है? थर्टी होगी, कोई दिक्कत नहीं है। How far is Kailash from the right end of the row, Kailash right end से किस साइड में है? अब ध्यान दीजिएगा, मुझे निकालना है कैलाश का राइट, कोई दिक्कत नहीं है, देखना भी ध्यान से। Kailash is sixth to the left of Soman, तो सोमन के लेफ्ट, लिख इसलिए रहा हूं ताकि समझ में आ जाए, सोमन के लेफ्ट सिक्स्थ नंबर पे कौन है भाई? कैलाश है। और सोमन की लेफ्ट से पोजीशन पता है मुझे, मेरे को कितनी? तीस। लेफ्ट लेफ्ट क्या हो जाएगा भाई? माइनस हो जाएगा। तीस माइनस छह क्या हो जाएगा? चौबीस। ये चौबीस पोजीशन किसकी होगी? कैलाश की, क्योंकि कैलाश बैठा है ना वहां पे तो, लेकिन सुमन के लेफ्ट सिक्स्थ पे बैठा है लेफ्ट में। अब देखो पोजीशन कहां से थी सुमन की? लेफ्ट से, तो ये किस किस डायरेक्शन से आएगा? लेफ्ट। तो कैलाश के लेफ्ट में क्या आ गया? चौबीस आ गया। कैलाश का लेफ्ट आ गया भाई साहब चौबीस। कैलाश का लेफ्ट अगर चौबीस आ गया तो राइट निकाल सकते हो क्या? राइट निकाल सकते हो। टोटल इज इक्वल टू, अब तो पूरा फॉर्मूले से बताना पड़ेगा, नहीं तो कोई को समझ में नहीं आएगा। टोटल क्या है? चालीस, लेफ्ट क्या है? चौबीस, राइट निकालना है भाई साहब, तो ये तेईस आएगा, उधर जाके माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा? राइट क्या आ जाएगा? सत्रह। समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन भाई देखना भाई, बोला in a row of children facing north, Manish is fourth to the left of Suresh, who is tenth from the left hand. Nisha is second to the right of Suresh and eighth from the right of the end of the row. इस तरीके से पोजीशंस वगैरह खूब दी हुई है हमें। तो पहले लेफ्ट राइट देखो क्या जाएगा। In a row of children facing north, Manish is fourth to the left of Suresh, बाद में देखेंगे who is tenth from the left hand. तो ये किसके लिए बोल रहा है, सुरेश के लिए बोल रहा है। तो सुरेश की बात कर लेते हैं भाई। सुरेश लेफ्ट हैंड से कितने नंबर पर है, दस नंबर पे। आगे बढ़े, Nisha is second to the right of Suresh, वो बाद में देखेंगे, and eighteenth from the right end of the row. And first person के लिए आ रहा है तो निशा के लिए बोल रहा है। जो निशा है वो eighteenth from the right end, तो राइट एंड से कौन सी कितने नंबर पे है, एटीन्थ नंबर पे। Total how many childrens are there in the row, total निकालना है। दो लाइन छोड़ी थी हमने, देख लेते हैं क्या बोला था। In a row of children facing north, Manish is fourth to the left of Suresh, ठीक है, तो मनीष की पोजीशन और बोल रहा है, ठीक है, Manish is fourth to the left of Suresh, तो मनीष की पोजीशन सुरेश के लेफ्ट फोर्थ है, तो लेफ्ट लेफ्ट का मतलब माइनस कर दो, दस माइनस चार यानी सिक्स। तो मनीष लेफ्ट से कितने नंबर पे होगा, छह नंबर पे होगा। ये बात तो समझ में आ गई होगी, पिछले दो क्वेश्चन में यही निकाला है हमने। तो मनीष लेफ्ट से छह नंबर पे आ गया, इससे यही बात निकलती है। आगे देखो फिर क्या बोला है, Nisha is second to the right of Suresh. Nisha जो है ना वो सुरेश के सेकंड राइट में है, तो निशा की पोजीशन बताता हूं। निशा जो है वो सुरेश के सेकंड राइट में, तो सुरेश के सेकंड राइट में होने का मतलब क्या है भाई, ठीक है, सुरेश के सेकंड राइट में इस इसकी बात कर रहे हैं, सुरेश के सेकंड, तो लेफ्ट राइट हो गया तो प्लस हो जाएगा, बारह हो गया। और ये किससे पोजीशन आएगी, लेफ्ट से चल रहा है तो लेफ्ट आ जाएगा, लेफ्ट से सेकंड राइट बोला ना, Nisha is second to the right of Suresh, तो ये तो राइट हो गया और ये लेफ्ट हो गया, दोनों को जोड़ दिया, बारह नंबर आ गया। किधर से पोजीशन थी, लेफ्ट से, तो लेफ्ट से आएगी, तो निशा की लेफ्ट से पोजीशन आ गई बारह। टोटल निकालना था तो अठारह प्लस बारह माइनस एक यानी कि उनतीस। ये एटीन्थ नहीं है, एट्थ है, आठ दिया हुआ है यहाँ पे, तो ये उन्नीस आ जाएगा। ये आठ दिया हुआ था हमें, तो उन्नीस आ जाएगा। एट्थ दिया हुआ है, एटीन्थ नहीं दिया हुआ है, एट्थ दिया हुआ है। हिंदी में देखना लिखा होगा आठ है अठारह, देखना आठवीं है, आठ बोला है, अठारह नहीं आठ है, अठारह नहीं आठ है तो कोई बात नहीं, अठारह से वैसे आंसर आएगा आठ, क्वेश्चन में आठ दिया हुआ है, ठीक है, तो उन्नीस आंसर आ जाएगा। कॉन्सेप्ट वही है, कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत नहीं है।
सुनील बाईं ओर से 28वें क्रम में है तथा रमेश दाईं ओर से 31वें क्रम में है। यदि कक्षा में 40 लड़के हैं तो सुनील और रमेश के बीच में कितने लड़के हैं बताओ भाई। ये तो निकाल दोगे अब homework. P one minus P two minus one कर देना। टोटल दे रखा है तो लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट निकल सकता है आराम से। कैसे निकलेगा भाई? सुनील की बात कर रहा है, सुनील जो है लेफ्ट एंड से 28वें नंबर पे, फिर बोला रमेश, एक रमेश है भाई साहब, राइट से 31 नंबर पे है, और टोटल आपको दे रखा है कितना, 40। बोला है रमेश और सुनील के बीच में कितने लोग रहेंगे, तो P one minus P two minus one करना है। लेकिन मुझे सुनील का लेफ्ट दे रखा है और रमेश का राइट दे रखा है, किसी दोनों का भी लेफ्ट नहीं दे रखा, किन्हीं दोनों का भी राइट नहीं दे रखा, मुझे दोनों के लेफ्ट या दोनों के राइट चाहिए, तो या तो इसका लेफ्ट निकालो या इसका राइट निकालो। तो मैं मान लेता हूं इसका लेफ्ट निकालूंगा मैं, तो भाई क्या होता है, टोटल होता है 40 is equal to left plus right minus one, तो ये क्या हो जाएगा, लेफ्ट कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा, तो यहां से 10 आ गया। तो पूछा क्या गया था, P one minus P two minus one, तो 28 लेफ्ट साइड वाले से निकाल दो, 28 लेफ्ट से पोजीशन, ये 10 से 28 माइनस 10 माइनस 1 यानी कि 17 answer. Starting from any end in a queue, if your rank is 11th, then how many persons are there in the queue? बताइएगा। किसी भी छोर से शुरू करने पर यदि किसी पंक्ति में आपका नंबर 11वां है तो पंक्ति में कितने व्यक्ति हैं? इसका मतलब यह है कि राइट से भी 11 हो आप और लेफ्ट से भी 11 हो, तो वही टोटल कितना हो जाएगा, left plus right minus one यानी कि 21। बस कुछ नया नहीं है इसमें, लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, इसमें लैंग्वेज अलग सी है बस, और कुछ नहीं है। मैंने उसको अलग तरीके से इसलिए बोला ताकि दिमाग में वो चीज बैठे कि भाई हमें नई चीजें एडेप्ट करना सीखना है, बस और कुछ नहीं है। और एक दूसरे को ऐसे Support किया करो, कुछ मतलब क्लास में एक सपोर्टिव माहौल बनाओ। एक कक्षा में अरुण ऊपर से 15वां और सुधा नीचे से 20वीं है। यदि कक्षा में कुल 54 छात्र हैं तो अरुण और सुधा के बीच में कितने छात्र हैं बताइएगा भाई। ये अप और डाउन वाला क्वेश्चन आ गया, किसी स्टूडेंट ने बोला था ना अप डाउन से। कक्षा में अरुण, अरुण के बारे में बोल रहा है और एक बोल रहा है कौन भाई, सुधा, सुधा, ठीक है। तो अरुण ऊपर से यानी कि टॉप से, अप से मान लो, ऊपर से मतलब यूं लिख दूं अपर साइड से 15वां स्थान है, और एक अपर होता है एक बॉटम होता है, तो बॉटम मुझे पता नहीं है। सुधा को बोला गया है सुधा नीचे से है यानी कि बॉटम साइड से 20 नंबर पे है, तो इसका अप नहीं पता मुझे।
बोला गया यदि इस कक्षा में टोटल चौवन छात्र हैं, टोटल 54 बोला है, तो अरुण और सुधा के बीच में कितने छात्र हैं? तो वही P one minus P two minus one, P one minus P two minus one, ठीक है। तो इस तरीके P one minus P two minus one, इस तरीके से आप लोगों का ये होगा, है ना। अब पी वन पी टू एक साइड से होना चाहिए, या तो बॉटम से या अपर से, अपर बॉटम से होना चाहिए, तो वही कॉन्सेप्ट है। नहीं पता तो टोटल से निकाल लो, या तो इसका बॉटम निकाल लो या इसका अपर निकाल लो। मान लो मैं इसका अपर निकालता हूँ तो टोटल इज इक्वल टू क्या होगा, bottom plus upper minus one, वही left plus right minus one की तरह, एक को लेफ्ट मान लो एक को राइट मान लो, ठीक है। तो ये टोटल क्या है अपना 54 है, टॉप है 20 प्लस अपर माइनस वन। अगर इससे यहाँ से अपर निकालूंगा तो कितना आएगा, 19 माइनस कर दो इधर लाके, 4 माइनस हुआ 50 45 35 आ गया, ठीक है। तो 35 आ गया, तो यहाँ से अपर कितना आ गया 35, तो अपर अपर वाले से निकाल दो, तो P one minus P two यानी कि 35 माइनस 15 माइनस 1 यानी कि 19, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया 19।